आठ लाख अठारह हजार रुपये की spelling क्या होती है और आठ लाख अठारह हजार रुपये को cheque पर लिखने का सही तरीका क्या होता है, ये हम आज इस वीडियो में सीखेंगे। आठ लाख अठारह हजार रुपये को english में हम 818000 Rupees कहते हैं और अगर हम अकाउंट पे चेक देना चाहते हैं तो चेक के सबसे ऊपर कॉर्नर में हम account payee only लिखेंगे। फिर जहां पर पे एबीसी नेम लिखा हुआ है वहां पर आप उस पर्सन या कंपनी का नेम लिखेंगे जिसे आप चेक देना चाहते हैं और नीचे आप लिखेंगे 818000 Rupees only और इसकी spelling होती है E I G H T eight L A K H lakh E I G H T double E N eighteen T H O U S A N D thousand R U P double E S rupees O N L Y only. और उसके नीचे आठ लाख अठारह हजार रुपये मात्र लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप हिंदी या english किसी एक भाषा में ही चेक भरें। और राइट हैंड साइड में जो बॉक्स दिया हुआ है उसमें आठ लाख अठारह हजार रुपये को अंकों में लिखना है, जिसके लिखने का तरीका है आठ एक आठ, फिर तीन बार आपको जीरो लगानी है और नीचे जहां आपका नाम लिखा है वहां उस नाम से ऊपर आपको अपने सिग्नेचर करने होते हैं।
ऐसे ही और वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें। अगर आपको हमारा प्रयास पसंद आया है तो हमारी वीडियोस को लाइक करें। आपके लाइक हमारे लिए बहुत मायने रखते हैं।